देश की दूसरी सबसे बड़ी दुरसंचार कमपणी भारती एरटेल ने सफलता पुर्वक अपने 5G टेस्टिंग को पूरा कर लिया है। नोन इस्टेंडलोन नेटवर्क टेक्निक के माज़्यम से इस 5G टेस्टिंग को पूरा किया है। परन्तु भारती एरटेल ने भारत में ही 5G की सफल टेस्टिंग पूरी कर ली है। भारती एरटेल ने इसे मुद्दे पर बयान देते हैं वे कहा कि कमपनी ने मोजूदा 4G स्पेक्टरम बैंड की मदद से मीड बैंड के बिना वेवसाइक रूप से 5G से वाँ को लॉंच कर सकती है। लेकिन फिर भी कमपनी 5G स्पेक्टरम को रिलीज करने का इंतिजार करेगी खासकर मीड बैंड में मोजूदा 4G टेकनोलिजी की तुलना में एरटेल 5G, 10 गुना इस्पीट, 10 गुना लेटेंसी और 100 गुना कंसिलर देने में सक्छम है। एरटेल के 5G उप्योग करता महज एक सेकेंड में पूरी फिल्म को डाउनलोड करने में सक्छम होंगे। प्रयास किया है, हमारे हर एक निवेस को भविस में प्रमानित किया जाता है, क्यूंकि हैदराबाद में या गेम चेंजिंग टेस्ट साबित हुआ है। एक साथ आने के लिए इको सिस्टम क्या विश्चता है, एप्लिकेशन, डिवाइस और नेटवर्क इनोवेशन, हम जल्द ही स्पेक्टरम नीलामी के बाद और सरकार से मंजूरी मिलने के बाद 5G सर्विसेस को शुरू करेंगे। बहराल भारती अटेल ने सफलता पुरुवत अपनी 5G टेस्टिंग को पूरा कर लिया है। 5G की टेस्टिंग हैदराबाद सहर में की गई है।